हालो अरिवन आज हम करने वाले हैं क्लास 6 चप्टा नमबर 1 एंड आवर चप्टा नम इस नोइंग अबर नमबर्स आज हम करने वाले हैं एक्सोसाइज 1.1 का कोशन नमबर 4 इसके पहले हमने इंट्रोडक्शन क्लास कर ली है एंड कोशन नमबर 1, कोशन नमबर 2 एंड कोशन नमबर 3 हमने कर लिया है यदि आपने यह नहीं देखे हैं तो इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर आपको इसके लिंक मिल जाएगी आप महाँ से यह देख सकते हैं आईए अब हम पढ़ते हमारा फोर्थ कोशन क्या दे रखावा है इंसर्ट कॉमास suitably and write the names according to international system of numeration हमें क्या लिखना है international system लिखना है आईए तो हम आपने digit क्या दे रखी है 7, 8, 9, 2, 1, 0, 9, 2 ओके अब international system में कैसे count करते हैं आप अब हमें इसमें कॉमास भी लगाने हैं तो हमने इसको सुरल बनाने के लिए क्या कर लिया बोक्स बना लिये जो ये फर्स्ट है ये हंडर्ट को रिप्रेजेंट करता है ये जो रहता है ये thousand को रिप्रेजेंट करता है जो third रहता है हमारा वो किसको रिप्रेजेंट करता है million को रिप्रेजेंट करता है आईए अब हम इसमें ये value पुटा कर लेते हैं 2, 9, 0, 1, 2, 9, 8, 7 तो अब हमने ये तो बना लिये अब हम कॉमा लगा लेते हैं कॉमा लगाने का सिंपल सा है 7, 8, इसके बार में कॉमा लग जाएगा 9, 2, तो आईए अब हम इसे केसे लिखेंगे 78,921,092 तो हम इसको लिख लेते हैं सबसे पहले क्या लिखना है हमें 78,000,000 78,921,000 92 I hope आपको यह समझ में आ गया होगा अब जो इसका सेकेंड नमबर का कॉश्चन है वो बहुत सिंपल है आप कर सकते हैं आईए अब हम आते हैं थार्ड नमबर पे C नमबर पे क्या है 9, 85 1, 0, 2 अब हम इसमें भी कॉमस लगाएंगे सबसे पहले तो हमें काउंट करने के लिए हमने सबस अच्छा तरीका जो है जो हमारा है वो क्या है हम इसमें बोक्स बना लेते हैं अब जो यह फर्स्ट वारा बोक्स है 100 को रिप्रेजेंट करता है यह 1000 को और यह Million को रिप्रेजेंट करता है So 2, 0, 1, 5, 8, 9, 9, 9 So हम इसे कॉमा कैसे लगाएंगे 9, 9, 9, 8, 5, 1, 0, 2 ऐसे हमने इसको कॉमा लगा लिए आईए अब हम इसे बोल कर देखते हैं 99,985,102 तो हम इसको रिख लेते हैं क्या है सबसे पहले 99,9,99,985,102 तो हम इसको रिख लेते हैं क्या है हमारा 4, 8, 0 क्या दे रखा उन्हों हमें 4, 8, 0, 4, 9, 8, 3, 1 अब हम इसको करते हैं 1, 3, 8, 9, 4, 0, 8, 4 ये मिलियन को रिखेंट करता हैं ये थाउजेंट को रिखेंट करता हैं और ये 1,831 तो चली अब हम इसे लिख लेते हैं So, forty, eight million, forty, nine thousand, eight hundred, thirty, one, I hope आपको ये question समझ में आ गया होगा, international form कैसे लिखते है, international system कैसे लिखते है, आपको ये समझ में आ गया होगा, thank you.